नमस्कार दोस्तों, Law of Torts के लेक्चर नंबर 11 में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग Donoghue VS Stevenson case 1932 इसके बारे में जानेंगे। ये केस नेग्लिजेंस के बारे में एक लैंडमार्क केस मानी जाती है। आपको मैं लास्ट लेक्चर में नेग्लिजेंस के बारे में बता चुका हूं, लेकिन इस लेक्चर में मैं आपको एक छोटा सा रिकैप दे देता हूं। नेग्लिजेंस का मतलब है लापरवाही। अगर आपकी किसी लापरवाही की वजह से सामने वाले का लीगल राइट ब्रीच होता है या फिर सामने वाले को कोई लीगल डैमेज पहुंचता है, तो आपके उस पर्टिकुलर एक्शन को या फिर लापरवाही को Law of Torts की भाषा में हम लोग कहेंगे negligent act. Negligence is a civil wrong और ये जो केस है वो नेग्लिजेंस से संबंधित है। अभी हम लोग इस केस के बारे में जानते हैं। इस केस में प्लेंटिफ है मिसेस डोनोग्यू और डिफेंडेंट है मिस्टर स्टीवनसन। ये जो केस है वो यूनाइटेड किंगडम में वेल मीडोज नाम की एक जगह है, ये स्कॉटलैंड में सिचुएटेड है। वहां पर टैली कैफे नाम का एक कैफे है। ये कैफे आज भी ऑपरेट करता है और लीगल हिस्ट्री के हिसाब से एक हिस्टोरिकल लैंडमार्क बन चुका है। इस कैफे में ये केस होता है। अभी हम लोग केस की तरफ बढ़ते हैं। मिसेस डोनोग्यू अपने एक दोस्त के साथ इस टैली कैफे में गई और उनके दोस्त ने उनके लिए ये जिंजर बियर मंगवाई। ये जो जिंजर बियर थी वो मिस्टर स्टीवनसन के ब्रांड की थी। मिस्टर स्टीवनसन उस ब्रांड के ओनर थे। मिसेस डोनोग्यू ने उस बियर की बोतल आधी खाली कर दी और वो जो बोतल थी वो नॉन ट्रांसपेरेंट कलर की थी और बियर भी नॉन ट्रांसपेरेंट कलर की थी और आधे से ज्यादा बोतल पीने के बाद मिसेस डोनोग्यू को उस बोतल में एक डेड डीकम्पोज स्नेल मिली। स्नेल को हम लोग मराठी में कहते हैं गोगल गाय और उसकी वजह से मिसेस डोनोग्यू को फूड पॉइजनिंग और गैस्ट्रोसेंट्रेसिस नाम की बीमारी हुई। ये जो गैस्ट्रोसेंट्रेसिस नाम की बीमारी है ये इंपॉर्टेंट है, आपके केस में ये आनी चाहिए और इसीलिए मिसेस डोनोग्यू ने मिस्टर स्टीवनसन के ऊपर एक सिविल सूट फाइल कर दिया। मिस्टर स्टीवनसन के लॉयर ने ये आर्ग्यू किया कि मिसेस डोनोग्यू और मिस्टर स्टीवनसन इन दोनों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशन नहीं था, इसीलिए ये सूट बेसलेस माना जाएगा और इसीलिए इस सूट को स्ट्रेट अवे डिसमिस कर देना चाहिए। और साथ ही साथ मिस्टर स्टीवनसन के लॉयर ने यह भी कहा कि मिसेस डोनोग्यू ने breach of duty of care किया था और इसीलिए ये सूट बेसलेस है और डिसमिस होना चाहिए। अगर आपने मेरा पिछला नेग्लिजेंस का वीडियो अच्छे से देखा होगा तो नेग्लिजेंस के दो इसेंशियल इंग्रेडिएंट माने जाते हैं कि प्लेंटिफ ने सारे प्रिकॉशन लेने चाहिए और इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट को Law of Torts की भाषा में हम लोग कहते हैं ड्यूटी ऑफ केयर।
मिस्टर स्टीवनसन के लॉयर ने कहा कि उन्होंने सारे प्रिकॉशन नहीं लिए थे उस बॉटल को ओपन करते वक्त, और मिस्टर स्टीवनसन यानी यानी उनका क्लाइंट सिर्फ उस ब्रांड का ओनर है और उस कंपनी का ओनर है, ना कि उस बियर का मैन्युफैक्चरर है। ये जो बियर है वो कितने लोग टच करते होंगे, कितने लोग बोतल बनाने के प्रोसेस में इन्वॉल्व है, और इसीलिए मिस्टर स्टीवनसन को ये पता नहीं है कि किस आदमी की गलती की वजह से उस ब्रांड में, उस बियर में स्नेल आ गई या फिर गोगल गाय आ गई, और इसी वजह से ये अनफोर्सीन सर्कमस्टांसेस है और इसीलिए मिस्टर स्टीवनसन को बाइज्जत बरी करना चाहिए। और ये जो केस था वो ट्रायल कोर्ट में मिस्टर स्टीवनसन के आ, मतलब मिस्टर स्टीवनसन के फेवर में फैसला आया था, लेकिन मिसेस Donoghue ने अपीलिएट कोर्ट में यानी हाउस ऑफ लॉर्ड्स में आर्ग्यू किया था और मिसेस Donoghue ने ये आर्ग्यू किया था कि सबसे पहले तो उनके फ्रेंड ने उनके लिए ये बियर मंगवाई और कैफे ओनर ने उन्हें एक सील पैक बॉटल दी थी और इसीलिए उन उनकी तरफ से सारे रीजनेबल ड्यूटी ऑफ केयर जो थी वो ली गई थी और इसीलिए मिस्टर स्टीवनसन का जो लॉयर है उनकी आर्ग्यूमेंट बेसलेस मानी जाएंगी। और हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने कुछ इस प्रकार से फैसला दिया। सबसे पहले तो मिसेस Donoghue ने रीजनेबल केयर ली थी और ये जो आर्ग्यूमेंट है डिफेंडेंट का यानी डिफेंडेंट के लॉयर का कि मिसेस Donoghue ने breach of duty of care किया या फिर she failed to to, she failed to take reasonable care, ये वाला जो आर्ग्यूमेंट है वो बेसलेस माना जाएगा। और मिस्टर स्टीवनसन एक कंपनी के मालिक है और वो कंज्यूम होने वाली चीजें बनाते हैं और इसीलिए उनकी ये ड्यूटी बनती है, he has a duty to take reasonable care that nothing harmful enters into the bottle of consumer. Hence Mrs Donoghue was awarded with damages. She was awarded 200 pounds as a compensation. और ये जो केस है वो यहीं पे समाप्त हो जाता है। मैं आपको ये जो टाउन है वेल मीडोज स्कॉटलैंड, ये आपको दिखाना चाहता हूं। इस टाउन में ये पूरा केस घटित होता है और ये टाउन भी अब लीगल हिस्ट्री में एक लैंडमार्क बन चुका है। आशा करता हूं आपको ये केस समझ में आया होगा। To be continued. That's it for today's lecture. Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.